लोग की दुनिया में आप सब का बहुत बहुत स्वागत है। आज की इस वीडियो में हम आपको बताएंगे कि सपने में घड़ी देखना कैसा होता है। दोस्तों सपने में घड़ी देखना एक पहती कीमती सपना होता है, जो की जीवन में जल्द ही आने वाले अच्छे समय की और संकेत करता है। साथ ही ये सपना जल्द होने वाले किसी सुखद यात्रा की और भी संकेत करता है। तो आज के इस वीडियो में हम आपको सपने में घड़ी देखने की विविन अवस्थाओं के बारे में चर्चा करेंगे। प्रयासरत नहीं होते, तब भी आपको घड़ी के सपने आते हैं। जब आपको अपने वास्थाओं जीवन में कार्यों को करनी के प्रयासों की अवर्शक्ता होती हैं, तब भी सपने में घड़ी दिखाई देती हैं। तो घड़ी का सपने देखने पर आपको अपने कार्यों और उदेश्य को दबारा से समझना चाहिए और उसमें जोग में प्रयाज छूब क्या है उसी करना चाहिए दोस्तों यदि आप सपने में नई घड़ी पहनते वे खुद को देखते हैं तो इसका क्यारत होता है दोस्तों स्वोपन जोतिशास्त के अनुसार अगर कोई सपने म खराब या बंद घड़ी पहनते हैं तो इसका क्यारत होता है दोस्तों स्वोपन जोतिशास्त के अनुसार अगर कोई सपने में किसी घड़ी को खरीते वे देखता है तो यह सपना भी अच्छे भाग्ये का प्रतीक माना जाता है और जल्दी किसी मनो कामना के पूर्ण होने की और इशारा करता है इसके अलावा दोस्तों यदि आप सपने में खराब या बंद घड़ी को देखते हैं या तूटी घड़ी को देखते हैं तो इसका क्यारत होता है तो दोस्तों स्वोपन जोतिशास्त के अनुसार अगर कोई सपने में किसी खराब या बंद घड़ी को देखता है तो यह सपना कुछ जादा अच्छा नहीं माना जाता जो कि किसी काम में आने वाली अडचन की ओर इशारा करता है दोस्तों तूटी हुई यह खराब घड़ी घर में रखना भी अच्छा नहीं माना जाता यह तो हम सपने की बात कर रहे हैं लेकिन यदि आप घर मे भी ऐसी घरी रखते हैं तो वह भी अच्छी नहीं होती जो आपके काम में परिशानिया उत्पन करते हैं इसके अलाबा दोस्तों सपने में घरी रखे हुए देखते हैं तो इसका क्या आर्द होता है दोस्तों यदि कोई सपने में घरी को कहीं पर रखे हुए देखता है त के लाबा दोस्तों यदि आप सपने में देखते हैं कि आपको घड़ी कहीं से मिल रही है या गिफ्ट में मिल रही है तो इसका क्यार्स होता है तो दोस्तों स्वापन जोतिशास के अनुसार अगर आप सपने में किसी घड़ी को पाते हैं या गिफ्ट के रूप में पाते हैं दोस्तों तो अपने जोति शास के अनुसाल अगर कोई सपने में देख रहा है कि उसकी घड़ी खो गई है और उसे ढूंड रहा है तो ये सपना इस ओर इशारा करता है कि आपको अपने समय का सदूपयों करना चाहिए सही तरीके से उसका यूज़ करना चाहिए इसका मतलब यह भी होता है कि आप अपने समय का सही से यूज़ नहीं कर रहे हैं तो आपको इसो प्यान देना चाहिए इसके लबाद दोस्तों यदि आप देख रहे हैं कि आप घड़ी में टाइम देख रहे हैं और घड़ी उल्टी चल रही है तो इसका क्या आपता है तो द दोस्तों यदि आप तूटी हुई घड़ी देख रहे हैं तो सप्टी में टूटी ही घड़ी देखना या घड़ी तूटते हुए देखना या घड़ी कखोना आने वाली समय में परिशानियां, मुस्टिवद और परिबारी सम्मंद्वों के खराब होने की और या बुरे स समय के स्टार्ट होने की और सूचना देता है इसके लब दोस्तों यदि आप देखते हैं कि सपने में आपको घड़ी चुराते हुए आप खुद को देखते हैं तो काम बहुत समय से रुके हुए हैं या आपने रोक रखे हैं उन्हें इपकरने का समय आगया है यह सपना बताता है आपको उन्हीं अब घर लेना चाहीं ही को कि इस कि आलाबा दोस्तों यदि आप सपने में बहात जी मैंगी भड्यंड़ खड़ी का देखने का मतलब किसी प्रकार की धोके ये विश्वार घर का संकेव करता है। ये सपना आपकी संपत्ति या धन से संब्दित धोका ये किसी की दुआरा आपका फाइदा उठाने के और इशारा करता है। वहीं दोस्तों यदि आप सपनी में देख रहे हैं कि घड़ी की टिक टिक की अवाज आ रही है तो इसका क्याद होता है। तो दोस्तों स्वाक्न जोति शास्त्र में सपनी में हाथ घड़ी का टिक टिक सुनना आने वाले समय की अशुक घड़ना की ओर संकेत करता है। यह जीवन के उटार चड़ाब का भी संकेत देता है दोस्तों स्वप्ण जोति शास्त्र में सपनी में घड़ी का खरीदना उपहार में मिलते हुए देखना भविश्य में नई अपसरों के मिन्ये और सफलता यह सुष समचार होने की आने की ओर इशारा करता है इसके लाव यदि आप भुली को ठीक करा रहे हैं तो दोस्तों यह आपके अंदर के आत्मी सम्मान और आत्मी विश्वात की कमी को बताता है यह सपना देखने पर आपको अपने कारेयों में और अधिक मेहनत करनी चाहिए ताकि आप सफल हो सके इसके लाव दोस्तों यदि आप दिवार घड़ी देखते हैं तो यह सपना आपको किसी प्रकात की मानसिक चिंता या परिशानी को बताता है यह सपना देखने पर आपको अपने कारेयों के प्रति लापरवाई नहीं करनी चाहिए